J Class GK में आपका स्वागत है। आज हम झारखंड का इतिहास से संबंधित मध्यकाल का टेस्ट लगाएंगे, जिसके अंतर्गत सल्तनत काल, मुगल काल, उत्तर मध्यकाल के क्वेश्चन देखेंगे। आइए टेस्ट की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के किस सेनापति ने नागवंशी शासक को कर देने के लिए विवश किया था? छज्जू मलिक, मानसिंह, खवास खान, बख्तियार खिलजी। ये छज्जू मलिक ने किया था। आंसर ए हो जाएगा। गुलाम वंश के काल में छोटा नागपुर खास का नागवंशी राजा कौन था? दुर्जनसाल, हरिकर्ण, रघुनाथ शाह, शिवदास कर्ण। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल देखते हैं, मुगल साम्राज्य एवं झारखंड के बीच वास्तविक संपर्क किसके शासनकाल में हुआ था? ये अकबर के शासनकाल में हुआ था। आइए अगले सवाल देखते हैं, अकबर के सेनापति मानसिंह ने बंगाल की राजधानी कहाँ स्थापित की थी? दुमका, राजमहल या पाकुड़? ये राजमहल, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छोटा नागपुर खास का नागवंश का कौन सा शासक गद्दी पर बैठते ही मुगलों की अधीनता ठुकराकर सालाना कर नहीं दिया, मतलब ये टैक्स नहीं दिया, वो कौन था? ये दुर्जन साल था, ऑप्शन ए। चेरो वंश का वह कौन सा शासक था जो जहांगीर के मनोरंजनार्थ बाघ से लड़ने पर मृत्यु हो गई थी? ये सबल राय थे, बी ऑप्शन। ये बाघ से निहत्थे लड़े थे बिना किसी हथियार के ही और वे मारे गए। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, पलामू का चेरो राज्य किसके शासनकाल में अत्यंत समृद्ध था? प्रताप राय, साहब राय, भागवत राय, मेदिनी राय। इसका सही आंसर हो जाएगा प्रताप राय, ए ऑप्शन। नागवंश का शासक राम शाह किस प्रवृत्ति का शासक था? दानी प्रवृत्ति, शांत, धार्मिक या आक्रामक प्रवृत्ति का? ये ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये आक्रामक प्रवृत्ति का था, ऑप्शन डी। झारखंड का कौन सा क्षेत्र मध्यकाल में मुस्लिम आक्रमणों से बचा रहा? धनबाद, बोकारो, गिरिडीह, सिंहभूम। तो ये ए ऑप्शन सही हो जाएगा नाइन्थ का, ए ऑप्शन धनबाद। ये नेक्स्ट सवाल लेते हैं, मराठों ने किसके शासनकाल में छोटा नागपुर खास पर सबसे पहले आक्रमण किया था? यदुनाथ शाह, श्याम सुंदर नाथ शाह, राम शाह, उदयनाथ शाह। ये श्याम सुंदर नाथ शाह के समय आक्रमण किया था, ऑप्शन बी। सूबेदार अली वर्दी खान ने झारखंड में पलामू के चेरो शासक जय कृष्ण राय के लिए कितनी राशि प्रतिवर्ष कर घोषित की? मतलब ये टैक्स कितना घोषित किया था? ये सालाना था पाँच हजार रुपया। ये ऑप्शन सी हो जाएगा। झारखंड में महामाया मंदिर और टांगीनाथ मंदिर किस जिले में स्थित हैं? ये गुमला जिला में स्थित है, ऑप्शन ए। ये खूंटी में नहीं है, ये सिमडेगा में भी नहीं है और ये लोहरदगा में भी नहीं। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, किस शासक ने हजारीबाग के सतगावां के बहुत बड़े इलाके को जीतकर अपनी राजधानी बनाई? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक। हाँ, ये फिरोज तुगलक ऑप्शन सी सही हो जाएगा। वर्ष उन पंद्रह सौ बिरानवे पुरहाट के किस सिंहवंशी राजा ने मुगलों की अधीनता को स्वीकार करके राजा मानसिंह के अंगरक्षक दल में शामिल हो गए? काशीराम सिंह, रंजीत सिंह, अर्जुन सिंह, इनमें से कोई नहीं। ये रंजीत सिंह ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। जहांगीर ने दुर्जन साल को बंदी बनाकर किस जिले में रखा था? ग्वालियर का किला, बीघा का किला, पलामू किला, ये ग्वालियर किला में रखा था, ऑप्शन ए। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। दुर्जन साल जब ग्वालियर के ग्वालियर के किले से मुक्त हुआ और उसे उसका राज्य लौटाया गया, तब उसे कितना कर देने के लिए स्वीकार कराया गया? सात हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, पाँच हज़ार। ये बी ऑप्शन सही हो जाता है, छः हज़ार रुपया। नागवंश के शासक रघुनाथ एवं रामशाह किसके समकालीन थे? औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां, अकबर। ये औरंगजेब के समकालीन थे, ऑप्शन ए। चेरो वंश में किसके शासक किसके शासनकाल को चेरो शासन का स्वर्ण युग माना जाता है? ये मेदिनी राय हो जाते हैं सही आंसर, ऑप्शन ए। मेदिनी राय के शासनकाल में ये स्वर्ण युग माना जाता था। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। मुगल प्रभाव किस कारण से झारखंड में समाप्त हुई? मराठा आक्रमण, अंग्रेजों का आक्रमण, उपरोक्त दोनों, या इनमें से कोई नहीं। ये मराठा आक्रमण और अंग्रेजों का आक्रमण में देखा जाएगा तो ये मराठा सबसे पहले आक्रमण किए थे, उसके बाद अंग्रेजों का आक्रमण हुआ, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा, मराठा आक्रमण। पलामू पलामू में राजनीतिक सत्ता का ध्रुवीकरण कब हुआ? 1950 से उन्नीस सौ पैंसठ, सत्रह सौ तैंतीस से सत्रह सौ चालीस, सत्रह सौ चालीस से सत्रह सौ पैंतालीस, सत्रह सौ सात से सत्रह सौ चालीस। इसमें फ्रेंड्स ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 1950 से उन्नीस सौ पैंसठ, ये हमारा राइट जवाब हो जाता है। चेरो शासक साहेब राय किसके समकालीन थे? जहांदार शाह, फर्रुखसियर, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। ये जहांदार शाह और फर्रुखसियर दोनों के समकालीन थे, इसलिए उसका ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, सी ऑप्शन हो जाएगा। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। पलामू के चेरो वंश का सबसे अधिक शक्तिशाली शासक था? साहेब राय, मेदिनी राय, रंजीत राय, जयकृष्ण राय। ये मेदिनी राय था, ऑप्शन बी। मुगलकालीन काल में किस आत्मकथा में स्थानीय लोगों द्वारा शंख नदी से हीरे प्राप्त करने के तरीके के बारे में लिखा गया है? तुजुक ए जहांगीरी, अकबरनामा, आईन अकबरी, हुमायूं नामा। ये ए ऑप्शन सही हो जाता है, तुजुक ए जहांगीरी, ए करेक्ट हो जाएगा। झारखंडी सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? यह आदिल शाह द्वितीय को जाना जाता था, इसलिए ये ए ऑप्शन भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, ये सी ऑप्शन हो जाएगा, आदिल शाह द्वितीय। आइए नेक्स्ट सवाल लेते हैं।
छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ किस जिले में है? हजारीबाग, चतरा, गढ़वा, रामगढ़। ये रामगढ़ जिले में है। नागवंश शासक यदुनाथ शाह किसके समकालीन था? फर्रुखसियर, शाहजहां, जहांगीर, इनमें से कोई नहीं। ये फर्रुखसियर के समकालीन थे, ऑप्शन ए। कौन सा शासक बंगाल अभियान के लिए झारखंड से होकर कई बार गुजरा था? अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह, बख्तियार खिलजी या इल्तुतमिश? ये बख्तियार खिलजी था जो बंगाल अभियान के लिए झारखंड से होकर कई बार गुजरा था। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। दुर्जन शाह ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? सुतियांबे, दोईसा, रातूगढ़ या खुखरा? ये दोईसा में स्थापित की थी, ऑप्शन बी। सरायकेला राज्य की राज स्थापना किसने की थी? विक्रम सिंह। ये ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, विक्रम सिंह। लोधी वंश के समकालीन कौन सा वंश था? तुगलक वंश, खिलजी वंश, गजपति वंश। ये ये गजवंती वंश, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। छोटा नागपुर खास का नागवंश का शासक रघुनाथ किस प्रकार का शासक था? आक्रामक प्रवृत्ति, धार्मिक एवं दानी, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। ये धार्मिक भी थे और भी दानी भी थे, ऑप्शन बी हो जाता है करेक्ट। मुगलकालीन ग्रंथों के अनुसार कोकरा के नागवंशी राजा को किस नाम से संबोधित किया गया है? जमींदार ए खान आलमा, यमीन उद दौला, इतमाद उद दौला या अमीर उल उमरा। इसका राइट जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स ये बत्तीस का जमींदार ए खान आलमा से इसे संबोधित किया गया था। ये तैंतीस नंबर सवाल उसी संबंधित है। जमींदार ए खां आलमा का अर्थ है सोने की खान का मालिक, हीरे की खान का मालिक या दोनों के खान का मालिक या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा हीरे के खान का मालिक, ऑप्शन बी। आइए नेक्स्ट सवाल लेते हैं। अकबर के किस सेनापति ने राजमहल को बंगाल की राजधानी बनाया था? शाहबाज खान, मानसिंह, छज्जू मलिक, खवास खां। ये मानसिंह थे जिसने अपनी राजधानी बनाई राजमहल को। अंग्रेज सर्वप्रथम किसके शासनकाल में सिंहभूम से होकर झारखंड में प्रवेश किया था? तो फ्रेंड्स जब ये अंग्रेज झारखंड पर आक्रमण करने आए थे तो वह सिंहभूम के रास्ते से ही आए थे और उस समय वहाँ पर ये किनका शासनकाल चल रहा था? जगन्नाथ सिंह चतुर्थ का शासनकाल चल रहा था, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा पैंतीस का। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे अपडेट हमेशा मिलते रहेंगे। जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो वो आपको पाँच सेकेंड नोटिफिकेशन के जरिए पहुँच जाएगा और इसे अधिक से अधिक शेयर करें।